ज्यादतर लोगों के सवाल आते हैं मेरे पास कि वो दूबले बतले हैं और वेट गेन करना चाहते हैं जिम जाना चाहते हैं अपनी बोडी बनाना चाहते हैं वो भी एक तंदुरुस्त इंसाम दिखना चाहते हैं तो इसके लिए आयुरवेद में कुछ उपाय हैं? जिया, सबसे पहले तो अपनी दिन चरिया को जो है नियवत बनाई है आप, प्रती दिन की, दिन चरिया यदि सही होगी, तो सेहत अपने आप बनेगी, दूसरी नमबर पर मोजन आता है, मोजन में आपने क्या ग्रेंड करना है, जैसे पुदीना, बथुआ, बथुए के किया जाए, तो एक साल का बिमा हो जाता है, कि आप बिमार नहीं होगे, और पुदीने के अंदर, पुदेने की चैठनी खाने से, आपके सरीर के अंदर कविखून की कमी नहीं हुई, तो इस तरह के से, समय के अनुसार, असमय का फल, उसका से वन चाहिया, और सीजन की और जो भोजन हमारे सामने आजाए, उसको ग्रेंट करजा, इश्वर का धन्यवाद करके उसे खाईएगा, और यह नहीं खाऊँगा, वो नहीं खाऊँगा, यह नहीं खाऊँगा, तो आपका मन मलीन होगा, तो शरीज भी मलीन होगा. तो अगर ये तो हो गए नियमित जिन्दगी बनाना इसके अलावा सवाल उठता है कि हम सेहत बनाना चाहते हैं जैसे किसी की शादी आने वाली है या कहीं परफॉर्म है या फिर कुछ उसको और फॉजी की नौकरी होती हैं जोब्स होती है तो इस तरह की तैयारी कोई कर रहा ठीक है बहुत अच्छा कुछ आपने जवान प्रॉड और व्रिद्ध ये तीनों के लिए बता रहा हूं है जिस तरह मैंने बताया था ना हरण वेड़ा आउनला तो तिर्फला बन जाता है तो उसके गुंड बढ़ जाते हैं मुठी के अंदर ताकत ज्यादा हो जाती है त क्योंकि विदारा जो है बुड़ापे की लाठी का आ जाता है और सतावर चाहे इस्त्री हो या पुरुष हो तो दुग्द वर्दक है अगर कोई दूद नहीं पीता है या सुटेवल नहीं है उसको कैल्शियम तो वो सतावर लेगा दूद की पूर्ति करेगी क्योंकि ये क अगर उसके पत्ते अश्वगंदा के पांच पत्ते नियमित एक महिने खाने से पांच किलो बजन कम हो जाता है अच्छा अश्वगंदा के अंदर ये गोने जड़ से से शेहतमन और पत्ते खाने से मुड़ापा कम तो विधारा बताया मैंने कि वुड़ापे की लाठी है और सतावर जो है दूद की पूर्ति करती है और धातु पॉष्ट के सब्त धातु को बढ़ाती है इनको इस्तमाल करने की विधी विधी इनका चूरन बजार से आप खरी सकते हैं अन्य था पंसारे की आपको कुछ कहना है तो कमेंट्स में बता सकते हैं आप चाहें तो मेल भी कर सकते हैं हमारा इमेल अड्रेस है आयूरवेजसमाध्धान एजीमेल.com आयूरवेद के ऐसे ही समाध्धानों के लिए और हमेशा स्वस्त बने रहने के लिए सब्सक्राब करना न भूलें आयूर वे समाध्धान